हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल doctor world में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ diploma in pharmacy bachelor of pharmacy आप hindi medium से hindi लैंग्वेज में कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप hindi medium से कैसे कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो अमित शाह जी ने उद्घाटन किया है, जिसको लेके बहुत लोगों को डाउट है, आज मुझे कॉल भी आया था, तो मैं उसको दूर कर दूँ। तो अमित शाह जी ने जिसको मतलब जिस चीज़ का उद्घाटन किया है, वो किसी कॉलेज का नहीं है कि आप आ, hindi medium से diploma कर सकते हैं। उन्होंने उद्घाटन क्या किया है बुक का, और उस बुक का नाम है एनाटॉमी। और मतलब जितनी भी एम बी बी एस की बुक्स हैं उन सबको क्या किया है इन्होंने, फर्स्ट ईयर वाली सब hindi में कर दिया है। इन्होंने कहा कि मातृभाषा का उपयोग होना चाहिए और medical लाइन में भी। तो इन्होंने एम बी बी एस के पहले साल का, यहाँ आप देख सकते हैं जो अनुभाग एक लिखा है, पहले साल की सारी बुक्स क्या कर दी हैं, hindi medium से कर दिया है। तो इन्होंने जो उद्घाटन किया दो दिन पहले, वो इसका किया था, ना कि किसी कॉलेज का जिसमें आप diploma या बैचलर ऑफ pharmacy hindi में कर सकें। लेकिन आप कर सकते हैं hindi में diploma in pharmacy या बैचलर ऑफ pharmacy आप hindi में कर सकते हैं, लेकिन कैसे कर सकते हैं वो आपको बताता हूँ मैं। लेकिन उससे पहले आप अंग्रेजी में कैसे कर सकते हैं वो देख लीजिए। तो यहाँ पे देख लीजिए, जो कोर्स होता है अंग्रेजी में diploma in pharmacy, वो कितने वर्ष का होता है, दो वर्ष का होता है, ठीक है। दो साल का कोर्स होता है, ठीक है। और इसमें फ़ीस कितनी लगती है, अगर आप सरकारी कॉलेज से जाएंगे, एंट्रेंस एग्ज़ाम वगैरह देकर या नीट के थ्रू जाएंगे तो आपका एक साल में चालीस हज़ार या पैंतीस हज़ार लगता है, वो कॉलेज के हिसाब से अपना करते हैं, ठीक है। और अगर आप प्राइवेट में जाओगे तो प्राइवेट कॉलेजेस में अगर आप diploma in pharmacy करोगे तो सत्तर से सत्तर हज़ार से लेकर वन लाख तक होता है। वो को, वो भी कॉलेज के हिसाब से होता है, कहीं पे सत्तर हज़ार, कहीं पे अस्सी हज़ार, कहीं पे एक लाख, ठीक है।
अब बात आती है बैचलर इन pharmacy की, तो वो साढ़े चार साल साल का कोर्स होता है, ठीक है। उसको भी आप कर सकते हैं सरकारी या प्राइवेट कॉलेज से, उसमें भी कॉलेज के हिसाब से फ़ीस ली जाती है। तो ये diploma in pharmacy जो होता है, अगर आप इसको एलोपैथ से करना चाहते हो, मतलब अंग्रेजी दवाइयों के लिए, तो ये आपको हिंदी में अवेलेबल नहीं मिलेगा कहीं पर भी, क्योंकि मैंने बहुत देखा, बहुत सर्च वगैरह किया, तब पता चला कि आप जो है एलोपैथ से diploma hindi में नहीं कर सकते, क्योंकि ये कोर्स अवेलेबल ही नहीं है। तो अमित शाह जी ने जो किया था उसको डाउट, जो उद्घाटन किया था उसका डाउट मैं पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। लेकिन अब मैं बोल रहा हूँ कि आप hindi medium से diploma कर सकते हैं, तो कैसे कर सकते हैं उसको मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखिए, वो चाहे भोपाल हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, या फिर मध्य प्रदेश हो, या फिर कहीं भी हो, आप क्या बोलते हैं एलोपैथ में diploma नहीं कर सकते हिंदी में। लेकिन आप हिंदी में कैसे कर सकते हैं, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे कि लिखा है आयुर्वेदिक medicine. तो अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं, इंग्लिश आपकी कमज़ोर है, तो आप आयुर्वेदिक से diploma hindi में कर सकते हैं। ये भी क्या होता है, आयुर्वेद वाला, आयुर्वेद वाला भी दो साल का कोर्स होता है, जैसे एलोपैथ का होता है। इसमें भी आपको टेन प्लस टू होना चाहिए, ठीक है। और आयुर्वेद और एलोपैथ में आप कोई ज़्यादा अंतर रह नहीं गया है। जो एलोपैथ वाला कर सकता है वो आयुर्वेद वाला भी कर सकता है, मान्यता प्राप्त हो गई है, ठीक है। बस इतना है कि आपको आयुर्वेदिक medicine का यूज करना पड़ेगा, बाकी जो और चीज़ें होती हैं वो कर सकते हैं। और इसी तरह आप बैचलर इन pharmacy भी आयुर्वेद से कर सकते हो, ठीक है। मैंने भोपाल के कॉलेजेस में भी सर्च किया था, क्योंकि जिस बंदे का कॉल आया था वो भोपाल से है शायद, तो भोपाल में भी यही है जो मतलब यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं फ़ीस वगैरह जो होती है <clears throat> आयुर्वेद की। आयुर्वेद भी दो साल का होता है फुल टाइम, ठीक है। यूजी diploma होता है कोर्स लेवल इसका। और इसमें यहाँ पे देखिए इसकी फ़ीस कितना होती है, पंचानवे हज़ार चालीस। मतलब ये अगर आप जाओगे इसको करने तो कॉलेज, वैसे तो कॉलेज के हिसाब से ही रिकमेंड करते हैं फ़ीस, लेकिन आपका ये एक लाख या सवा लाख में हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप सरकारी कॉलेज से करोगे तब भी आपका ये नब्बे हज़ार, पंचानवे हज़ार जैसे यहाँ दे रखा है उतने में हो जाएगा, ठीक है। तो एलोपैथ में तो अवेलेबल नहीं है हिंदी में, लेकिन आयुर्वेद का हिंदी में भी है। तो diploma in ayurvedic pharmacy, ठीक है। तो ये A T R K D F university करके कोई है भोपाल में, वहाँ होता है, दो साल का कोर्स है। वहाँ पे जो है टोटल ट्यूशन फ़ीस जो है पचास हज़ार दी गई है, मतलब एक साल की पचास हज़ार, दो साल की एक लाख रुपए। तो अगर आप इंग्लिश में कमज़ोर हैं तो आप इसको कर सकते हैं हिंदी मीडियम से आयुर्वेदिक वाला, क्योंकि आयुर्वेद वाला भी बहुत अच्छा है। आजकल लोग ज़्यादातर आयुर्वेद में ही भाग रहे हैं, क्योंकि एलोपैथ का जो होता है उसमें साइड इफ़ेक्ट वगैरह होते हैं, लेकिन आयुर्वेद में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। अब बात आती है अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप एडमिशन कैसे लेंगे। तो एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपके पास जो है टेन प्लस टू की ये होनी चाहिए, उसकी मार्कशीट होनी चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, टीसी वगैरह होनी चाहिए, ये सब चीज़ें होना ज़रूरी है आपके पास। इसको ले जाके आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन कर सकते हैं। एक चीज़ मैंने आप लोगों को फ़ीस वाले में नहीं बताई, बता देता हूँ। इसमें क्या होता है, आप एडमिशन कराने जाओगे तो आपसे दस हज़ार रुपये जमा करवाएंगे आपकी एडमिशन फ़ी, ठीक है। और साथ साथ उसमें पाँच हज़ार एक्स्ट्रा लेते हैं, तो टोटल ये पंद्रह हज़ार लेते हैं। पंद्रह हज़ार क्यों लेते हैं? वो इसलिए लेते हैं क्योंकि आप अगर कहीं भी वहाँ पे पढ़ रहे हो और जैसे कि कुछ तोड़ फोड़ दिया लैब वगैरह में जाके, तो उसके जुर्माने के लिए होता है। अगर आप कुछ नहीं करते तो ये आपकी पाँच हज़ार फ़ीस जो है आपके फ़ाइनल ईयर में वो कट जाती है आपके फ़ीस में, ठीक है। तो इसका कोई इस वो नहीं है, आपको मिल जाता है। तो आशा है कि आप लोगों का डाउट दूर हो गया होगा कि अमित शाह जी ने जो उद्घाटन किया वो diploma कॉलेज का नहीं था, M B B S first year की बुक्स थी। और बहुत ही अच्छा एक हिसाब से इन्होंने किया और एक हिसाब से बहुत ही गलत किया है, क्योंकि अगर एक साल हिंदी में पढ़ेंगे, सेकेंड ईयर से अंग्रेज़ी में पढ़ेंगे तो समझ में आने वाला है नहीं बहुत लोगों को। फिर भी हमारे देश के भव्य नेता हैं अमित शाह जी। तो मिलते हैं अपने नए वीडियो में, इसी तरह के डाउट होंगे तो पूछ लीजिएगा, मैं ये वीडियो बना के डाल दूँगा।